उच्च न्यायालय के आदेश के बाद अनुसूचित जनजाति वर्ग का आरक्षण बत्तीस प्रतिशत से घटकर बीस प्रतिशत रह गया है। दो हज़ार बारह में हमारी सरकार ने अनुसूचित जनजाति वर्ग को विधानसभा में कानून बनाकर बत्तीस प्रतिशत आरक्षण देने का काम किया। मामला उच्च न्यायालय में विचाराधीन था। दो हज़ार अठारह में सर्वोच्च न्यायालय ने उच्च न्यायालय को निर्देशित किया कि इस मामले का निराकरण तीन महीने में किया जाए, पर सरकार मामले के सुनवाई से भागती रही और जब माननीय उच्च न्यायालय ने समय देने से मना किया, तारीख बढ़ाने से मना किया और राज्य सरकार ने बिना तैयारी के और जो तथ्य माननीय उच्च न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किए जाने चाहिए थे वो तथ्य प्रस्तुत नहीं किया और इससे अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ और इसके लिए केवल और केवल राज्य की bhupesh baghel जी की सरकार दोषी है, जिनके कारण अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों के साथ अन्याय हुआ, अत्याचार हुआ। इसी प्रकार अनुसूचित क्षेत्रों में स्थानीय भर्ती के माध्यम से जिले स्तर पर भर्ती करके उन अनुसूचित जिलों में रहने वाले सभी वर्ग के लोगों को वही भर्ती देकर जो उनको आगे बढ़ाने का अवसर मिल रहा था, वह भी राज्य की bhupesh baghel की सरकार की लापरवाही के कारण उस क्षेत्र के सभी वर्ग के युवा उस अधिकार से वंचित हुए। और इस प्रकार न केवल अनुसूचित जनजाति वर्ग के साथ राज्य की bhupesh baghel जी की सरकार ने अन्याय किया है, अत्याचार किया है, उनके हक और अधिकार के साथ कुठाराघात किया है, बल्कि उन क्षेत्रों के जो स्थानीय युवा हैं सभी वर्ग के, उनके साथ भी अन्याय और अत्याचार राज्य की कांग्रेस की सरकार, bhupesh baghel जी की सरकार ने किया है। इस विषय को लेकर अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोग आक्रोशित हैं, आंदोलित हैं। आज भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व माननीय राज्यपाल महोदया से मिलकर इन सारी स्थितियों से उन्हें अवगत कराया और आग्रह किया कि हमारे अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों के साथ अन्याय न हो, उनका अधिकारों का हनन न हो, उनके साथ न्याय हो और जो अनुसूचित क्षेत्रों में भर्तियों में जो व्यवस्था की गई थी उस व्यवस्था को बहाल करके उन जिले के नौजवानों के साथ न्याय हो, इसके लिए आप अपने अधिकारों का उपयोग करें, राज्य सरकार को निर्देश दें कि अनुसूचित जनजाति वर्ग के लोगों को उनका हक मिले, वाजिब हक मिले, संवैधानिक हक मिले और उस क्षेत्र के रहने वाले नौजवानों को जो सुविधा मिल रही थी वो सुविधा फिर से बहाल हो। ये आग्रह हमने राज्यपाल महोदया से किया है। उन्होंने हमारी बात ध्यान से सुनी है और हमको आश्वस्त किया है कि इस दिशा में वे हर संभव पहल करेंगी, प्रयास करेंगी, सरकार से बातचीत करेंगी।
साहब जी, अध्यक्ष महोदय, एक जानकारी अच्छा दीजिए। अब अब ये तो बत्तीस परसेंट आपको दे देंगे, बाकी पचास तक के सीमित रहेंगे और उसको कितना कितना देंगे, उसको कुछ तय किए?
देखिए, आज तो हमने इस विषय पर किया है कि अनुसूचित जनजाति वर्ग के साथ जो अन्याय हुआ है, अनुसूचित क्षेत्र के साथ जो अन्याय हुआ है, और ऐसा नहीं है, कई राज्यों में आरक्षण पचास प्रतिशत से अधिक है। सरकार इस मामले को गंभीरता से लेती अधिकारियों का, अपने चहेते अधिकारियों के लिए बड़े बड़े अधिवक्ता आप नियुक्त करते हैं। हमारे जनजाति वर्ग के भाइयों के लिए आपने बड़े अधिवक्ता नियुक्त नहीं किया, मुकदमे को गंभीरता से नहीं लड़ा, सरकार का पक्ष गंभीरता से नहीं रखा और इसके कारण से ये परिस्थितियां बनी है। और इसके लिए केवल और केवल राज्य की bhupesh baghel जी की सरकार दोषी है।
इसी विषय को लेकर नंद कुमार साय जी स्वाभिमान यात्रा निकाल रहे हैं, उसको किस रूप में ले रहे हैं? आज उपस्थित भी नहीं है।
आज नंद कुमार साय जी संभागीय बैठक अंबिकापुर में है, उस बैठक में शामिल होने के लिए गए हुए हैं और जानकारी में है, बातचीत हुई है।
आप आपने जो तथ्य प्रस्तुत नहीं करने की बात की, वो तथ्य क्या है?
आंकड़े जो प्रस्तुत किए जाने चाहिए थे इस आरक्षण को जस्टिफाई करने के लिए, वो राज्य सरकार ने प्रस्तुत नहीं किए।
सर अगर
अध्यक्ष जी, विपक्ष के नाते आप लोग लगातार इसका विरोध कर रहे हैं, हल क्या हो सकता है ये भी तो बताया जा सकता है।
मैंने जैसे कहा कि अभी तक राज्य सरकार ने इस पर कोई भी कार्रवाई नहीं की है, हाथ पर हाथ धरी बैठी है और मूक दर्शक बनी बैठी है। तो सरकार को जगाने के उद्देश्य से और जनजाति वर्ग के हक की लड़ाई के लिए हम मैदान में हैं।
सर अगर जब विशेष सत्र बुलाती है तो आपको उनका समर्थन रहेगा? अगर सरकार विशेष सत्र बुलाती है विधानसभा का तो आपका समर्थन रहेगा?
सरकार किस विषय को लेकर विशेष सत्र बुलाएगी, और ये कानून तो विधानसभा में सर्वानुमति से पास होकर बना था, आपको केवल उच्च न्यायालय में अपने पक्ष गंभीरता से रखने थे। आपने लापरवाही बरती, आपने अनुसूचित जनजाति वर्ग के साथ अन्याय किया।
तो सीएम सीएम बघेल साहब कहते हैं कि BJP ने सही तरीके से मामले को।
राज्य में चार साल से कांग्रेस की सरकार है, सारे आंकड़े और तथ्य सरकार के पास थे और सरकार ने इस मामले को गंभीरता से माननीय उच्च न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत नहीं किया और इसलिए राज्य सरकार दोषी है।
कोई इसमें कमेटी गठित किए थे क्या आप लोग अपने कार्यकाल में? उसका रिपोर्ट नहीं सौंपी इसका?
निश्चित रूप से बहुत गंभीरता से विचार विमर्श करके ये व्यवस्था की गई थी। राज्य सरकार की लापरवाही से, घोर लापरवाही से ये परिस्थितियां पैदा हुई है।
कांग्रेस कांग्रेस ये आरोप लगा रही है कि जो ननकीराम कमेटी थी उसकी रिपोर्ट कोर्ट में पेश नहीं की थी BJP ने, उसका नुकसान अब।
मैं वही बोल रहा हूं कि राज्य में चार साल से कांग्रेस की सरकार है, तब तक जब तक हमारी सरकार थी कोई दिक्कत नहीं हुई। आज जो दिक्कत हुई, परिस्थितियां हुई, सरकार ने मामले को ठीक से माननीय उच्च न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत नहीं किया। राज्य सरकार, कांग्रेस की सरकार, bhupesh baghel जी की सरकार अपनी जिम्मेदारी से ना भागे, जिम्मेदारी ले।
सर कांग्रेस।
का आरोप है कि आदि आदिवासियों की बहुलता है, आरक्षण का तो सिर्फ एक बहाना है, ढाल की तरह मिशन दो हज़ार तेईस को लेकर BJP उपयोग कर रही है आदिवासियों का।
देखिए, ये उच्च न्यायालय के फैसले के बाद ये परिस्थितियां निर्मित हुई है। आज पूरा जनजाति समाज आंदोलित है और विपक्ष के नाते जनजाति समाज के हक की लड़ाई के लिए हम मैदान में हैं।
साहब साहब सवाल ये है कि जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का जो रूल है, क्या उससे दोनों राजनीतिक दल सहमत है कि पचास प्रतिशत से ज्यादा का आरक्षण नहीं होना चाहिए? कांग्रेस में तो ये मांग उठ रही है कि बस्तर में सौ प्रतिशत तक आरक्षण दे दिया जाए। यदि ऐसा है तो सामान्य वर्ग के साथ क्या होगा? इस न्याय के प्रति BJP क्या रुख रखती है? पहला। दूसरा, BJP कोर्ट के उसके साथ है या कांग्रेस जो कह रही है उसके साथ?
मैं आपसे कह रहा हूं कि अनेक राज्यों में राज्यों के जनसंख्या के अनुपात में वहां की परिस्थितियों के अनुरूप पचास प्रतिशत से भी अधिक आरक्षण है और ये अंठावन प्रतिशत chhattisgarh में हुआ था और राज्य सरकार उसको बचा नहीं पाई, डिफेंड नहीं कर पाई, इसलिए यह परिस्थितियां निर्मित हुई है। चलिए, बहुत धन्यवाद जी, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। कोंदा का छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में एक हफ्ते में दो मौत हुई है।
राज्य सरकार बिना कोई तैयारी के, बिना संपूर्ण व्यवस्था के छत्तीसगढ़िया ओलंपिक कर रही है। लगातार घटनाएं हो रही है। राज्य सरकार में जो प्रशासनिक अव्यवस्था, अराजकता है, उसका ये उदाहरण, उसका खामियाजा लोग भुगत रहे हैं।